हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स में। तो आज हम फिर से एक बार आपके साथ हैं एक और नई जॉब अपडेट के साथ। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे जो इंडियन नेवी की ओर से भर्ती आ रही है 2021 में, उसके बारे में। तो इस जॉब में अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो आपको जो सैलरी मिलेगी, मंथली सैलरी मिलेगी इस जॉब में, वो मिलेगी सिक्सटी नाइन थाउजेंड से ज़्यादा। और जो ट्वेल्थ पास के कैंडिडेट हैं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन जो मांगी गई है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए, वो मांगी गई है ट्वेल्थ पास। तो अगर आपने ट्वेल्थ पास की हुई है, आपके पास ट्वेल्थ का एजुकेशन सर्टिफिकेट है, तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। सो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो बने, लास्ट तक वीडियो में बने रहें। और ये जो भर्ती आ रही है, ये नेवी डबल ए डबल ए और एस एस आर की भर्ती आ रही है। और जितने भी ऑल इंडिया के मेल कैंडिडेट हैं वो इस जॉब के लिए सक्सेसफुली अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको सब बताऊंगा कि एग्जाम पैटर्न क्या रहेगा, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, एज लिमिट कितनी मांगी गई है, सब कुछ बात करेंगे। लेकिन ये बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स को, जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। और फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने जो जो हमारे जॉब अलर्ट के ग्रुप हैं वो ज्वाइन नहीं किए हुए तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, आप हमारा फेसबुक ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इन ग्रुप्स को ज्वाइन करने का फ़ायदा ये होगा कि जो भी जॉब की न्यू नोटिफिकेशन आएगी उसकी सबसे लेटेस्ट पहली अपडेट आपको इन ग्रुप्स में मिल जाएगी। सो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को और फेसबुक ग्रुप को लेटेस्ट अपडेट जॉब के रिलेटेड सबसे पहले पाने के लिए। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलो चलते हैं आज की वीडियो की ओर। तो फ्रेंड्स चलिए बात कर लेते हैं जो आज भर्ती आ रही है इंडियन नेवी डब्ल्यू और एस एस आर की भर्ती आ रही है इसके बारे में। तो इसमें जो टोटल नंबर ऑफ पोस्टर्स दी गई है वो इन्होंने मेंशन नहीं की हुई वहाँ पे। और इसमें जो टोटल नंबर ऑफ पोस्टर्स और वैकेंसी इन्होंने निकाली हुई है वो आर्टिफिसर अप्रेंटिस डबल ए मतलब कि डबल ए और सीनियर सेकेंडरी रिक्रूट्स एसएसआर की वैकेंसी इन्होंने निकाली हुई है। लेकिन इन्होंने वैकेंसी मेंशन नहीं की हुई है कि कितनी वैकेंसी है, कितनी पोस्टर्स खाली हैं इस जॉब में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म लगना इसके कब से स्टार्ट होंगे, लास्ट डेट कब है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने की उसके बारे में। तो जो एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्टिंग डेट है कि ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म लगना कब से स्टार्ट होंगे वो है 26 अप्रैल 2021, 26 अप्रैल से इसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो लगना स्टार्ट हो जाएंगे। और जो लास्ट डेट है ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए वो है 30 अप्रैल 2021। तो 30 अप्रैल 2021 तक इसके एग्जामिनेशन ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं मंथली सैलरी के बारे में कि अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है तो आपको जो मंथली सैलरी मिलेगी इस जॉब में वो कितनी मिलेगी। तो वो मिलेगी 21,000 से लेकर 69,000 आपको मंथली सैलरी इसको मिलेगी।
आर्टिफिसर अप्रेंटिस और सीनियर सेकेंडरी रिक्रूट्स में इतनी आपको सैलरी देखने के लिए मिलेगी मंथली। तो ये बात होगी जॉब की डिटेल के बारे में। अभी बात करते हैं हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में कि आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या क्या चाहिए, एज लिमिट क्या क्या चाहिए, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, उन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो अगर आप डबल ए यानी कि आर्टिफिसर अप्रेंटिस में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास टेन प्लस टू का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए, विद सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए आपके मैथ, फिजिक्स और इन जो फॉलोइंग सब्जेक्ट दिए गए हैं केमिस्ट्री, बायो और कंप्यूटर साइंस, इनमें से आपका कोई सब्जेक्ट होना चाहिए और सिक्सटी परसेंट आपके मार्क्स ट्वेल्थ में होने चाहिए अगर आप डबल ए में अप्लाई करना चाहते हैं। लेकिन अगर आप S S R senior secondary recruits में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास टेन प्लस टू का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए, लेकिन सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके नहीं भी हैं तो भी आप एस एस आर में अप्लाई कर सकते हैं। और इसके साथ आपकी जो सब्जेक्ट चाहिए वो मैथ चाहिए, फिजिक्स चाहिए और इनमें से जैसा कि केमिस्ट्री, बायोलॉजी और कंप्यूटर साइंस, इनमें से कोई आपका एक सब्जेक्ट ट्वेल्थ में होना चाहिए। तो फ्रेंड्स ये बात होगी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एज लिमिट क्राइटेरिया की। तो जो एज लिमिट मांगी गई है इस जॉब में अप्लाई करने के लिए, जो मिनिमम एज मांगी गई है वो मांगी गई है एटीन ईयर्स और जो मैक्सिमम एज मांगी गई है अप्लाई करने के लिए वो मांगी गई है ट्वेंटी वन ईयर्स। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि सिलेक्शन क्राइटेरिया के बारे में कि आपको जो सिलेक्शन होगी इस जॉब में वो किस बेसिस पे होगी, कैसे सिलेक्शन होगी उसके बारे में। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स आपका रिटन एग्जाम होगा। अगर आप अप्लाई करते हैं तो सबसे पहले आपका रिटन एग्जाम होगा। रिटन एग्जाम होने के बाद अगर आप रिटन एग्जाम सक्सेसफुली क्वालिफाई कर लेते हैं तो उसके बाद आपका फिजिकल टेस्ट होगा। फिजिकल टेस्ट होने के बाद आपका मेडिकल टेस्ट होगा और ये सब अगर टेस्ट आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो लास्ट में फाइनल मेरिट लिस्ट निकलेगी। तो आपका अगर उस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है, आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है, तो आपकी लास्ट में डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन की जाएगी। तो फ्रेंड्स ये बात होगी सिलेक्शन क्राइटेरिया के बारे में। इस तरह से जो आपका इस जॉब में सिलेक्शन होगा। तो अभी बात कर लेते हैं फिजिकल टेस्ट के बारे में कि जो फिजिकल टेस्ट होगा उसमें क्या क्या होगा। तो जो हाइट चाहिए आपको, मिनिमम हाइट चाहिए वो चाहिए 157 सेंटीमीटर और उसके बाद आपकी रनिंग होगी 1.6 किलोमीटर की रनिंग होगी, 7 मिनट में आपको कंप्लीट करनी होगी। उसके बाद स्क्वाट स्क्वाट अप होंगे आपके, उठक बैठक मतलब कि, तो वो 20 आपकी उठक बैठक होगी। तो इसके बाद आपके पुशअप्स होंगे 10 टाइम्स। तो ये बात होगी फ्रेंड्स फिजिकल टेस्ट की कि फिजिकल टेस्ट में क्या क्या होगा, क्या क्या एलिजिबल क्राइटेरिया चाहिए उसमें। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं कंप्यूटर एग्जाम जो आपका होगा, रिटन एग्जाम होगा, वो किस बेसिस पे होगा, कैसे होगा। तो आपको 100 क्वेश्चन आएंगे और ईच क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा और आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों में क्वेश्चन आएगा, क्वेश्चन पेपर आएगा और आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे क्वेश्चन पेपर में। तो आपकी वहाँ पे 4 सेक्शन होंगी, जिसमें कि जैसा कि सबसे पहले आपकी इंग्लिश की सेक्शन होगी, सेकंड नंबर पे आपकी साइंस की सेक्शन होगी, थर्ड नंबर पे आपकी मैथ की सेक्शन होगी और लास्ट में आपकी जनरल नॉलेज, उसमें रीजनिंग भी होगी। इस तरह से कुल मिलाकर आपकी 4 सेक्शंस होंगी और इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होगी 0.25 की। अगर आपका एक आंसर गलत हो जाता है तो आपकी 0.25 की नेगेटिव मार्किंग भी इसमें होगी। तो फ्रेंड्स ये बात होगी कि जो रिटन एग्जाम होगा उसका पैटर्न क्या रहेगा, नेगेटिव मार्किंग कितनी होगी, फोर सेक्शन कौन कौन सी होंगी इस बारे में। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं list of the required document की कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको चाहिए अगर आप इस जॉब में अप्लाई करना चाहते हैं, अगर आप एलिजिबल हैं उसके बारे में। तो सबसे पहले तो आपके पास ट्वेल्थ का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। ट्वेल्थ के एजुकेशन के सर्टिफिकेट के साथ साथ आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट होना चाहिए। डोमिसाइल सर्टिफिकेट के साथ साथ आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, आपके पास फोटो होना चाहिए अपना लाइट बैकग्राउंड कलर में, और लास्ट में आपके पास सिग्नेचर भी होने चाहिए। तो फ्रेंड्स ये लिस्ट होगी डॉक्यूमेंट की कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको चाहिए अगर आप इस जॉब में अप्लाई करना चाहते हैं। तो इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो अगर आप एलिजिबल हैं और इंटरेस्टेड हैं अप्लाई करने के लिए तो आप जो इंडियन join indian navy की ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे आके अपने आप को रजिस्टर कर सकते हैं, अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। और जो एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस लगेगी वो कितनी लगेगी, तो आप general, E W S, O B C, S C, S T किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी अप्लाई करने के लिए, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए, वो लगेगी 215। तो ऑनलाइन जो पेमेंट मोड होगा वो ऑनलाइन होगा। तो फ्रेंड्स ये बात होगी एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस के बारे में। तो अगर आप इस जॉब का ऑफिशियल नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो वो आपको हमारी वेबसाइट में मिल जाएगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से जाके चेकआउट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो, और अगर वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी जॉब्स को, जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। So thanks for watching friend.